दोस्तों रिलाइस पावर की बात करें तो कल हमने काफी अच्छी तेजी देखी क्योंकि निप्टी एनरजी में गिरावर थी उसके बावजुद भी रिलाइस पावर में तेजी बनी इसके पीछे वज़े यह है कि वर्दे पार्टनर्स को उन्होंने वरंट्स जारी किये और में बड़ी तेजी आ सकती है सबसे बड़ी बात यह है कि रिलाइस पावर जिसका बीजनस बहुत ही सांधार है बले ही कमपनी लॉस में लेकिन उनके पास ओर्डर बुक काफी मजबूत है और बीजनस बहुत तेजी से बढ़ रहा है इसके इलावा कमपनी के सोलर प्रजेक सबसे बड़ी बात यह कि प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को बढ़ा है यहाँ पर प्रमोटर इस कमपनी को आगे लेके जाना चाहते है और इसलिए यहाँ पर इन्वेस्मेंट का जरिया भी बनता है तो बहुत सारी बात है जिसको इस वीडियो के मादे में से डिसकस करें करेंगे एक बहुत बड़ी गुड़ी निकल के आ रही है थर्मल पाउर प्लांट के लिए आने वाले समय में थर्मल पाउर प्लांट का बविश से उजवल हो सकता है यह रिपोर्ट कह रही है और आने वाले समय अगर आप किसी थर्मल पाउर प्लांट की कंपनी में इन्व कई गुना बढ़ सकता है सबसे बड़ी बात यह है कि इस समय बाजार में FI की फिर से खरीदारी शुरू हो चुकी है और उनका निवेस आलरी आप देख सकते हो कि रिलाइस पाउर में बहुत ज़्यादा है तो ऐसे में यहां पर खरीदारी फिर सुरू होगी और इस्टॉक की प्राइज भी बढ़ेगी और कम समय में जिस्तर से एक महिने में ही आपने देखा होगा 12 रुपीज का इस्टॉक 25 तक चला गया था वैसी समौना फिर बन सकती है तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के मादेम से सबसे पहले अगर हम निप्टी एनर्जी की बात करें तो 25 तक चलोजिंग थी जहां पे हमने करीब 0.60% की गिरावट देखिए तो निप्टी एनर्जी में गिरावट थी उसके बावजुद भी काफी अची तेज हो है और 25 इसका 52 वी काई है जो रिसेंट लिच ने बनाया था फिलार स्टॉक 16 के आसपा से तो काफी ज्यादा करेक्शन हो चुका है एक तरसे देखे तो यहां पर इंट्रिक की जा सकती है जैसे कि आपको पता ही होगा वर्दे पार्टनर्स ने एक बड़ा की है तो एक तरसे अगर आप देखे तो यह बेस प्राइज बन चूकि अब इससे नीचे गिरावट की समवना कम है क्योंकि एक तरसे इसकी प्राइज ये डिसाइड की गई है और इसकी वैलूशन निकाली गई है वो साड़े पंदरा से उपर है जो एक अच्छी बात है औ तो आप समझ सकते हो कि एक तरसे जो लोगों के मन में वहम था जो डर था कि प्राइज फिर से 11-12 रुपी हो जाएगी तो वैसी आप समवना नहीं क्योंकि आलड़ी यहापे वर्दे पार्टनर से ही साड़े पंदरा के उपर इसके वारंट से उन्होंने एक्सेप्ट किये तो ऐसे में इसकी प्राइज के लिए हमें डरने की जरूती है 16-16 बाइज श्टॉक है तो लगबग नीचे की तरफ ही है आने वाले समय में इसकी प्राइज बढ़ सकती है इसके रिटन को अगर हम देखे तो पिछले पास साल के हिसाब से इसने 58% का निगिटिव रिटन द जी है तो यह आप देख सकते हो कि कोविड काल में श्टॉक एक रूपे के आसपास था वाहाँ से जो दोड़ा तो बहुत ही जबर्दस 19 रूपे तक जा किया है बहुत ही जबर्दस रिटन दिया लोगों इसने एक तरह से यह जैकपोर्ट सावीदों लोगों के लिए अब से जा उसकी काफी ज़यादा लिमिट है और इस हिसाब से देखें तो thermal power plant और hydro power plant के माद्यम से ही बिजली का जो उत्पारण होगे उसका इस्तिबाल किया जा रहा है तो आप देख सकते हो कि फिलाल thermal power plant lime light में आ चुके है hydro power की बात कर तो इसके लिए जो electricity generation उसका वो सीजने बल है और इस वज़े से उसमें थोड़ी सी limitation है इसके इलावा gas में जो generation है वो natural gas की price की वज़े से भी effect हो जाता है वहाँ पर प्राइज बढ़ेगी तो उसका हमें negative impact देखना को मिलता है उसके वज़े से प्रॉब्लम आती है लेकिन thermal power plant से 24 hours बिजली का उत्पादन हो सकता है और इसलिए इसी को एक तरसे देगा मुख्य जरिया फिलाल बंदा है तो capacity अभी तक उसको install नहीं कर पाए अभी तक battery storage की जब तक व्यवस्ता नहीं की जाएगी तो rhythmology के जो sources है वो काम नहीं कर पाएंगे यानि जब तक storage की व्यवस्ता नहीं होगी इसके लिए कम से कम 3-4 साल का समय लग जागा तब तक जो भी मुख्य स्रोत है वो सिर्फ thermal power plant ही है और इसी के उपर बिली का सारा उत्पादन अभी फिलाल तो dependent है तो ऐसे में आप समझ सकते हो कि आने वारे 3-4 साल तक तो thermal power plant का बहुश्ता काफी ज़्यादा bright दिखाई दे रहा है उसे वड़ी बात यह है कि इस बार जो electricity demand है उसमें 11.9% की jump देखनों को मिल रही है तो यहाँ पे जो electricity demand बढ़ रही है उसको पूरा करने के लिए फिलाल coal-based power plant ही मुखे जर्यादा बने हुए तो ऐसे में जैसे electricity demand बढ़ रही है उसको coal-based power plant के मादिम से पूरा किया जा रहा है और यह लगातार demand बढ़ रही है उसमें से आने वारे समय भी सरकार coal-based power plant को बंद करने की कोई समावना नहीं है अब यहाँ पर जो total install capacity की बात करें तो इसमें 118.0 gigawatt की capacity है वो renewable energy के मादिम से आते हैं जिसमें 60.8 gigawatt solar है और 41.6 gigawatt का wind energy का installation है इसके मादिम से बिजली का इस्तिमाल हो रहा है इसके इलावा गने के तो thermal power plant की capacity है वो 236 gigawatt की है और hydro power के मादिम से जो बिजली का उत्पास में 46.8 gigawatt का सही हो गए तो आप देख सकते हो कि जो मुख्य जरिया है फिलाल electricity consumption का जो भी हो रहा है उसको इसको इस्तेमाल करने के लिए सिरफ thermal power plant ही अभी समय वो capacity रख सकते है जिसके विज़े से ही electricity का consumption जो हो रहा है उसको पूरा किया जा सकता है फिलाल सरकार फोकस कर रही है कि हाइड्र पाउर capacity को बढ़ाया जाए साथ में रिद्रमलाजी के sources को भी आगे बढ़ाया जाए और धीरे-धीरे करके जो carbon footprint है उसको कम किया जाए नहीं धीरे-धीर जो coal-based power plant के मादे में से जो बिजली का उसमय लगने वाला है और जिस तरह से यहाँ पे electricity consumption बढ़ा है उसको पूरा करने के लिए अभी भी आप देखे तो coal-based power plant को बढ़ाया जा रहा है 27.6 gigawatt के thermal power plant की capacity फिलाल under construction है तो आने वाले समय अभी thermal power plant और बढ़ेंगे दूसरी तरह अगर आप देखे तो जो नए private player है वो private player किसी भी company में अब नया investment नहीं करे बलकि जो company या तो loss में चल रही है जो एक तरह से देखे तो कमपनी का लगाता revenue आपको थोड़ा सा कम होता हो दिखाई देखा जो एक तरह से देखे तो company के लिए टेंशन क्रेट करने वाली बात है 2018 में जो इनका revenue था वो 9,592 को भीज़ का था जो 2022 तक कम होते हुए 7,593 को भीज़ जगा है लेकिन अब लग रहा है कि फिर से इस बार आखरे उत्सावर्दक हो सकते है company के profit loss की बात करे तो 2018 में company को 8,35 को भीज़ का बड़ा profit था और 2020 में company को भारी नुक्सान होदा जब कोविड काल में करीब 4,255 को भीज़ का बड़ा loss हुआ लेकिन 2021 में company फिर से profit में भी आई थी लेकिन 2022 में company को फिर से 5,65 को भीज़ का loss हुआ अब लग रहा है कि इस बार कुछ result सांदार रह सकता है यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि जहाँ पे आप देख से कि जून 2021 में promoter के holding मातर 9,06 परसें थी वो promoter ने बढ़ा के उसको 24,98 पर लाए तो promoter ने अपनी holding को बढ़ा है यह एक तरसे बहुदा बढ़ा पॉज़ि जो लगातार बढ़ते हुँ आप देखते हैं कि जून 2022 में 7,79 परसें तक आगी है और हर quarter में यहाँ पे FI ने holding को बढ़ा है और इसलिए stock में बरुसा करना चीए और पिछले दो ट्रेडिंग से देखे है तो यहाँ पे FI फिर से बाज़ार में खरिदारी सुरू कर चुक जनर पब्रीक की बात गतार उनकी holding भी आपको कम होते हैं देखे देखे जून 2022 में आप 84.90% की holding थी जो फिलाल 63.72% की holding है कुल मिला के देखे तो company काफी मजबूत लग रही है एक बार हम इसके community sentiment को check कर लेते हैं तो यहाँ पे 87% buy की call है 13% sale की call है यानि 100 में से 87% लोग इस support है यह support तूटा तो stock 15.6 है उन तक जा सकता है और यहाँ पर भी stock नहीं रुका तो फिर 15.38 तक जा सकता है तो जैसे कि अगर आप देखे तो वर्दे पार्टनर्स को 15.5 है की price से stock अलड़ी उनको वारेंट्स जारी किये गए तो आएसे में बड़ी किरावर्ट की समभना न रही second resistance निकल क्या रहा वो 16.67 क्या है इसको पार्क लिए फिर 16.38 तक जा सकता है तो long term का नजरी आले कि इसमें बने रहे यह stock आपको आने वाले समें माला मल कर देगा लेकिन friend कोई भी investment करने से पहले अपने financial advisor से बाड़ी ले ले यह आपना खुद का research करे क्योंकि मैंने व कीजिए और चैनल को सब्सक्राब कर दीजे थैंक यू फ्रेंड